Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में लाने के लिए और आपकी नसों को साफ करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हैं। इन तीनों चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में आप पूरी डिटेल में जानेंगे और साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इनको आपको इस्तेमाल किस तरीके से करना है ताकि मैक्सिमम बेनिफिट्स इनके आपको मिल सकें। इन तीनों चीज़ों में से आप कोई भी एक चीज़ या दो चीज़ इस्तेमाल एक वक्त में कर सकते हैं और सिर्फ कुछ ही हफ्तों के अंदर अपने कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में ला सकते हैं और अपनी नसों को साफ भी कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन तीनों चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, अगर हमारे ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो उसकी वजह से बहुत सारे कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने का रिस्क हमारे अंदर काफ़ी गुना बढ़ जाता है। कोलेस्ट्रॉल को अगर आप घटाना चाहते हैं तो उसके लिए मेनली तीन ऑप्शंस हमारे पास होते हैं। पहला ऑप्शन होता है मेडिकेशंस का, दूसरा ऑप्शन होता है लाइफस्टाइल चेंजेस का और तीसरा ऑप्शन होता है होम रेमेडीज़ को इस्तेमाल करने का। अगर हम मेडिकेशंस की बात करें तो मेनली एलोपैथिक मेडिसिन ही इसके लिए इस्तेमाल की जाती हैं। रोजुवास्टेटिन और एटोरवास्टेटिन ये दो ऐसी मेडिसिन हैं जो कि सबसे ज़्यादा कॉमनली इस्तेमाल की जाती हैं कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के लिए। लेकिन इसके साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम ये है कि अगर आप इन दवाइयों को इस्तेमाल करते हैं तो जब तक आपकी ये दवाइयाँ चलती हैं तब तक आपका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है, लेकिन जब आप इन दवाइयों को छोड़ देंगे और उसके बाद अगर आप अपने लाइफस्टाइल पे कंट्रोल नहीं रखेंगे, खाने पीने का ध्यान नहीं रखेंगे, तो आपके अंदर वापस से कोलेस्ट्रॉल जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। और इसके साथ साथ बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स, जिसमें कि सबसे ज़्यादा कॉमनली देखा जाने वाला साइड इफ़ेक्ट है आपकी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी का पैदा हो जाना, तो ये भी आपके अंदर हो सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है लाइफस्टाइल चेंजेस, यानी अपने जीवन को जीने के तरीके के अंदर कुछ बदलाव लाना। दोस्तों, अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी लाइफ में कुछ पॉजिटिव चेंजेस लाएं। अब ये पॉजिटिव चेंजेस क्या-क्या हो सकती हैं? ये हो सकती हैं कि आपको अपने खाने के अंदर फ्राइड आइटम्स को और ज़्यादा तली भुनी चीज़ों को नहीं खाना है। आपको सैचुरेटेड फैट से और ट्रांस फैट से बचना है। आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी है। आपको स्ट्रेस से बचना है। इसके अलावा आपको नॉन वेजिटेरियन आइटम्स अपने खाने में नहीं खाने हैं। आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स और वेजिटेबल्स और होल ग्रेन्स को खाने में इस्तेमाल करना है। ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती हैं आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। तीसरा ऑप्शन हो सकता है होम रेमेडीज़ का। नेचर ने बहुत सारी ऐसी हमें चीज़ें दी हैं जो कि हमारे कोलेस्ट्रॉल के ऊपर असर करती हैं और उसको कम करने का काम करती हैं। और इनका एक पॉजिटिव बेनिफिट ये होता है कि इस तरह की होम रेमेडीज़ को इस्तेमाल करने से आपकी बॉडी के ऊपर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आता है। सबसे पहली होम रेमेडी है फ्लैक्स सीड्स यानी अलसी के बीज। दोस्तों, फ्लैक्स सीड्स के अंदर omega three fatty acid content होता है और बहुत सारा सॉल्यूबल फाइबर भी होता है और ये दोनों ही चीज़ें आपकी बॉडी के अंदर एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को यानी बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का काम करते हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स को आप फ्लैक्स सीड्स के अलावा अखरोट के जरिए ले सकते हैं और फिश ऑयल के जरिए भी इसको आप ले सकते हैं। अगर आप फ्लैक्स सीड्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको रोजाना एक से दो टेबल स्पून तक इसको खाना होता है।
फ्लैक्स सीड्स को इस्तेमाल करने के लिए आपको पहले ये दो टेबल स्पून फ्लैक्सीड लेके इनको ड्राई रोस्ट कर लेना है, यानी थोड़ा सा भून लेना है। भूनने के बाद इनको आपको ग्राइंड करना है, यानी पीस लेना है और उसके बाद ये जो पाउडर इसका बनता है, इसको एक ग्लास गुनगुने पानी के अंदर डाल के आपको सुबह सुबह खाली पेट इस्तेमाल करना है। फ्लैक्स सीड्स को आपको कभी भी साबुत इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इसको साबुत इस्तेमाल करेंगे तो ये आपकी बॉडी के अंदर डाइजेस्ट ही नहीं हो पाएंगे और इसका फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा। अगर आप अखरोट के जरिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको रोज़ाना दो से तीन अखरोट की गिरी लेनी चाहिए। रात को सोते समय एक कटोरी पानी में इसको आप भिगो दीजिए और सुबह सुबह खाली पेट इसको चबा के पानी के साथ अच्छे तरीके से आप खा लीजिए। इससे भी आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में रोज़ाना मिलते रहेंगे। वैसे अगर आप चाहते हैं कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स आपको कंट्रोल्ड क्वांटिटी में थेराप्यूटिक डोज में मिले तो उसके लिए आप regularly omega three fatty acid का कोई अच्छा सप्लीमेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे मैं पहले भी आपको कई सारे omega three fatty acid supplements के बारे में बताता रहा हूं और आज भी मैं आपको एक बहुत बढ़िया omega three fatty acid supplement के बारे में बताने वाला हूं, जिसका नाम है Fytika omega 1000 supplement. Fytika omega 1000 में आपको मार्केट में मिलने वाले दूसरे omega three fatty acid supplements के मुकाबले में दो गुना ज़्यादा ईपीए और डीएचए मिलते हैं। ईपीए और डीएचए अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको बताता चलूं कि ये वो ख़ास तरह के ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। फाइटिका ओमेगा 1000 के हर एक कैप्सूल के अंदर आपको 1000 मिलीग्राम ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मिलते हैं। इन 1000 मिलीग्राम में से 360 मिलीग्राम होते हैं ईपीए की शक्ल में, 240 मिलीग्राम होते हैं डीएचए की शक्ल में और बाकी बचे हुए 400 मिलीग्राम जो है वो दूसरे टाइप के ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं। तो सिर्फ दिन में अगर आप इसका एक से दो कैप्सूल ले लेते हैं तो आपको दिन भर की जो रिक्वायरमेंट है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स की वो पूरी हो जाती है और आपको वो सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके हार्ट हेल्थ इससे इंप्रूव होती है, आपकी नसें हेल्दी बनती हैं, इससे आपका ब्रेन फंक्शन इंप्रूव होता है, आपकी मेमोरी एनहांस होती है, आपकी आईसाइट बढ़ती है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है, हड्डियों को और जोड़ों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हड्डियों और जोड़ों के अंदर इन्फ्लामेशन और दर्द को कम करने का काम करता है, आपकी स्किन हेल्थ को इंप्रूव करता है, हेयर हेल्थ को इंप्रूव करता है। यानी इन शॉर्ट सर से लेकर पाँव तक सभी सिस्टम्स के लिए ये आपके बेनिफिशियल होता है और रेगुलरली इसको आप लॉन्ग टर्म तक इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना दिन में दो टाइम इसको आपको लेना चाहिए। एक कैप्सूल आप ले सकते हैं सुबह नाश्ता करने के बाद या दोपहर का खाना खाने के बाद, और एक कैप्सूल आप ले सकते हैं रात को खाना खाने के बाद। ये एक पूरी तरह से सेफ, नेचुरल और इफेक्टिव सप्लीमेंट है जिसको मेल्स और फीमेल्स दोनों ही इस्तेमाल कर सकती हैं और आप इसको 12 साल तक के बच्चों को भी दे सकते हैं। सिर्फ अगर प्रेगनेंसी है आपको, अगर आप कोई लेडी हैं और प्रेग्नेंट हैं तो उस केस में आपको इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर लेना है, या फिर अगर आप प्योर वेजिटेरियन हैं तो उस केस में आपको इसको नहीं लेना है क्योंकि ये एक नॉन वेज प्रोडक्ट है। और अगर आपको कोई बहुत क्रॉनिक प्रॉब्लम है या अगर आप कोई ब्लड थिनिंग की मेडिसिन लेते हैं, खून पतला करने वाली दवाइयाँ लेते हैं, तो उस केस में भी इसको लेने से पहले एक बार आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। फाइटिका ओमेगा 1000 के बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं या फिर इसको परचेज करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। वहाँ से क्लिक करके आप इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं और चाहें तो इसको परचेज भी कर सकते हैं। अगर आप ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बताता चलूं कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स एक ख़ास तरह के फैट्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत सारे फ़ायदे रखते हैं। ये हमारी बॉडी के अंदर एलडीएल को घटाने का काम करते हैं और एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का काम करते हैं। इसके साथ साथ हमारी बॉडी में इन्फ्लामेशन को कम कर देते हैं, हमारी नसों के अंदर जो इन्फ्लामेशन या प्लाकिंग हो जाती है उसको कम कर देते हैं, जिसकी वजह से नसों के अंदर ब्लॉकेज होने का जो खतरा है वो कम हो जाता है। दूसरी होम रेमेडी जो कि आप अपना कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए और नसों को साफ करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं वो है एप्पल साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका। दोस्तों, एप्पल साइडर विनेगर एक ऐसी होम रेमेडी है जो कि हज़ारों साल से इस्तेमाल होती आई है बहुत सारी अलग अलग तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए, और इसका एक फ़ायदा कोलेस्ट्रॉल को कम करना भी है। एप्पल साइडर विनेगर के अंदर एसिटिक एसिड होता है और बहुत सारे ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि बॉडी के अंदर एलडीएल को कम करते हैं और एचडीएल को बढ़ाने का काम करते हैं, यानी बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है ये और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का काम करता है। अगर आप एप्पल साइडर विनेगर को इस्तेमाल करते हैं तो इसके साथ साथ आपको ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में भी ये मदद करता है, यानी जिन लोगों का बीपी हाई रहता है ऐसे लोगों को भी एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल करने से काफ़ी मदद मिलती है। अगर आप एप्पल साइडर विनेगर को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक ग्लास पानी चाहिए नॉर्मल। इस पानी के अंदर आप मिलाइए एक table spoon apple cider vinegar, एक टीस्पून इसमें आप मिलाइए हनी और एक टीस्पून इसमें आप मिलाइए नींबू का रस यानी लेमन जूस। इन तीनों चीज़ों को पानी में मिला के आप दिन में एक से दो टाइम इस्तेमाल करिए खाना खाने से आधा घंटे पहले। एप्पल साइडर विनेगर लेते समय बस एक बात का आपको खास ध्यान रखना है कि जो भी एप्पल साइडर विनेगर आप ले रहे हैं वो रॉ होना चाहिए, अनफिल्टर्ड होना चाहिए, अनपैस्चराइज्ड होना चाहिए और इसके अंदर मदर होनी चाहिए। मदर ऑफ विनेगर यानी ऐसे पार्टिकल्स जो कि आप अगर एप्पल साइडर विनेगर को किसी लाइट सोर्स के सामने देखेंगे तो उसमें तैरते हुए आपको मिलेंगे कुछ फिलामेंट्स जैसे। ये बेसिकली मदर ऑफ विनेगर होता है जो कि सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और इसी तरह का एप्पल साइडर विनेगर आपको लेना है ताकि जो मैक्सिमम बेनिफिट्स हैं इसके वो आपको मिल सके। तीसरी चीज़ है गार्लिक यानी कि लहसुन। दोस्तों, गार्लिक के बारे में मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं और आप लोगों को बता चुका हूं कि ये कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए कितनी ज़्यादा इफेक्टिव चीज़ है और आज एक बार फिर आपको बता रहा हूं कि ये कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए जितनी भी बढ़िया से बढ़िया चीज़ें होती हैं उनमें से एक है, बल्कि मैं कहूँगा सबसे बढ़िया है। गार्लिक को इस्तेमाल करने से आपका कोलेस्ट्रॉल कम होता है, आपका एलडीएल कम होता है। गार्लिक के अंदर एलिसिन नाम का कंपाउंड होता है जो आपको ये सारे बेनिफिट्स देता है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो कि आपकी ओवरऑल कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को इंप्रूव करने का काम करती हैं। गार्लिक को इस्तेमाल करने से आपकी नसों के अंदर प्लैकिंग होने का खतरा कम होता है, एथेरोस्क्लेरोसिस कम होती है, यानी एक ऐसा प्रोसेस जिसमें आपकी नसें जो हैं उम्र के साथ साथ सख्त होने लगती हैं, उनके अंदर कैल्शियम का डिपोजिशन होने लगता है और ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है नसों के अंदर ब्लॉकेज होने का, तो वो भी गार्लिक को इस्तेमाल करने से कम होता है। लास्टली गार्लिक को इस्तेमाल करने से आपका खून पतला होता है और उसके अंदर थक्का जमने के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपके अंदर हार्ट अटैक जैसी बीमारियां होने का रिस्क भी कम होता है। अगर आप गार्लिक को इस्तेमाल करना चाहते हैं रेगुलरली तो इसकी कम से कम एक से दो कलियां आपको ज़रूर खानी चाहिए और इसकी कलियों को खाने के लिए आप पहले थोड़ा बारीक बारीक इसको काट लें पाँच से दस मिनट के लिए फिर इसको छोड़ दें और उसके बाद ही इसको आप इस्तेमाल करें तो आपको इससे मैक्सिमम बेनिफिट्स मिलेंगे। दोस्तों, ये तीनों ही चीज़ें यानी एप्पल साइडर विनेगर, गार्लिक और फ्लैक्स सीड्स आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं और पूरी तरह से सेफ भी होते हैं। इनको आप लॉन्ग टर्म आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया था कि आप कोई सा भी मेजर अपने कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए अपनाएं, उसके साथ साथ आपको कुछ बेसिक लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अपनी लाइफ में कुछ पॉजिटिव चेंज भी लाइए, एक्सरसाइज भी कीजिए और हेल्दी खाना खाइए ताकि आपको इन सभी चीज़ों का जो बेनिफिट है वो सही मायनों में मिलता रहे। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। अगर आप चाहें तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है, तो आप इंस्टाग्राम पे चाहें तो मुझे डीएम करके अपना कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं, या फिर आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी अपना सवाल मुझसे पूछ सकते हैं। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.